नमस्कार प्रशिक्षकों, आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया है। सभी प्रशिक्षकों का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप लोग स्टडी में कार्यरत हैं, बिना कुछ सोचे बिना कुछ विचारे, बस जुड़े रहें इसी तरह और लक्ष्य की प्राप्ति आपको अपना जरूर मिलेगा। ठीक है भाई, आज साथियों ये जो क्लास चलाए जाते हैं आपके CDP के pedology प्लस, चाहे जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हों, या नहीं कि आप यूपी के ही केवल UPTET की ही तैयारी कर रहे हो, नहीं, अगर आप CTET का बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लास चाहते हैं तो इतने थ्योरी आ रहे हैं, सिद्धांत जो आ रहे हैं, ये सब सारे देखते रहना। आज यह पांचवा या छठा छठा सिद्धांत है। इसके पहले हम लोग बंडूरा साहब का, वाइगोत्स्की का और कई सारे इस प्रकार के हमने पियाजे साहब का, तो इस तरह से हमने कई सारे सिद्धांत पढ़ लिए। अगर आप सिद्धांत पढ़ के जाते हैं तो मान के चलिए pedology से अस्सी परसेंट क्वेश्चन जो CTET में आएंगे आपके CDP से जो pedology आने वाले हैं वो आपका क्लियर है, और यहाँ से आपको बहुत कुछ एब्जॉर्प्शन मिलेगा। तो आप लोग लास्ट तक बने रहें और बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए आप सारी चीज़ों को समझेंगे, देखेंगे, बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आएगा। जो लोग जो बच्चे अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर ही लिंक दिया होगा टेलीग्राम का, जुड़ जाएं। वहाँ पर ऑप्शन होगा फाइल का, वहाँ पर आकर आप लोग डाउनलोड कर लें और सारे क्लासेस आपको प्ले लिस्ट में अवेलेबल है, चाहे जिस भी सब्जेक्ट का क्लास चाहते हो आपको सब कुछ मिल जाएगा। आ जाइए, प्ले लिस्ट में आपका स्वागत है। चलिए आज हम देखेंगे बी एफ स्किनर। साथियों इसके पहले हमने बंडूरा को देखा, पियाजे साहब को देखा है ना, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। जैसे कि बात करें बंडूरा साहब कनाडा के थे, वाइगोत्स्की साहब रूस के थे, तो इन सब के बारे में हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं। आज एक टॉपिक मात्र दस मिनट का होगा साथियों, बी एफ स्किनर। दोस्तों कई बार यह आता है कि इन इन्होंने जो क्रिया इन्होंने जो सिद्धांत दिया उसका नाम है प्रसूत अनुबंध या फिर क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत। पूछ लेगा डायरेक्ट किसने दिया, तो आपको ऑप्शन में बी एफ स्किनर भी रहेगा, बी एफ स्किनर भी रहेगा और सी एफ स्किनर भी रहेगा। तो आप हमेशा थोड़ा दिमाग में रखेंगे बी एफ स्किनर ने क्रिया प्रसूत अनुबंध का सिद्धांत दिया था। साथियों यह सिद्धांत का प्रतिपादन इन्होंने नाइनटीन थर्टी एट उन्नीस सौ अड़तीस में किया था, जो कि हार्वर्ड विश्वविद्यालय में के प्रोफेसर रहे थे उस समय। ठीक है साथियों, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर रहते हुए, जो कि अमेरिका में है साथियों, आपको पता होना चाहिए, और उन्नीस सौ अड़तीस में इन्होंने यह सिद्धांत दिया था। यह कहाँ के रहते हैं, जाहिर सी बात है जब इन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर रहे थे तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय जब अमेरिका में है साथियों तो यह भी अमेरिका के ही रहे होंगे, निवासी रहे होंगे। ऐसी बात नहीं है कि वहाँ पर हार्वर्ड विश्वविद्यालय है तो अमेरिका के ही हो, लेकिन यह निवासी कहाँ के थे साथियों, लिख लेना अमेरिका के हैं। यहाँ से एक प्रश्न बनेगा आपका, यह कहाँ के रहते हैं, अमेरिका के रहते हैं। जैसे कि बंडूरा साहब कनाडा के थे, वाइगोत्स्की साहब रूस के थे। इस तरह हमने जिन पियाजों के लिया था, ये सारी चीज़ें हमने आपको पढ़ाते हुए चल रहे हैं। जो जो एक एक प्रश्न बनेंगे एक एक नंबर के आपको यहाँ से क्लियर करते हुए चलेंगे।
तो जो थॉर्नडाइक का जो यह सिद्धांत था, यह क्रिया प्रतिबद्धता तथा साधक अनुबंधन का सिद्धांत भी कहलाता है। तो लिख लीजिएगा, जो इनका सिद्धांत है, हम तो जानते हैं क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत के नाम से, लेकिन इनके इस सिद्धांत को कितने और नामों से जाना जाता है उसको भी लिखिएगा। कार्यात्मक या फिर क्रिया प्रतिबद्धता, कार्यात्मक कार्यात्मक प्रतिबद्धता प्रतिबद्धता, और एक और नाम है साथियों इनका, इसके इनके सिद्धांत का साधक अनुबंधन का सिद्धांत, साधक साधक अनुबंधन अनुबंधन का सिद्धांत। साथियों यह पहले लिख लीजिए जहां से प्रश्न बनेंगे। इनके इस सिद्धांत को हम आर थ्योरी कहते हैं। देखिएगा एस आर थ्योरी नहीं, अगर एस आर थ्योरी की बात करेंगे तो यह सिद्धांत थॉर्नडाइक का रहता है। थॉर्नडाइक थॉर्नडाइक जिन्होंने बिल्ली पे प्रयोग किया था, थॉर्नडाइक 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 के सिद्धांत को बहुत सारे नाम से जानते हैं। इनके पर कल लेक्चर आएगा, उसको देखेंगे आप, इसमें थॉर्नडाइक के बारे में हम सब कुछ बताएंगे। साथियों आर थ्योरी जो है यह किसके किस थ्योरी को कहते हैं? क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सिद्धांत को। और क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसका है? यह बी एफ स्किनर का है। ठीक है साथियों, जो पावलाव थे, आपको पावलाव के बारे में हम पढ़ाने हैं, इसके बाद दो तीन और आएंगे सिद्धांत जिसको आप पढ़ के जाना। सोलह से सत्रह सिद्धांत हम दे देंगे सोलह से सत्रह तारीख तक जब आपका एग्जाम स्टार्ट होगा। पावलाव ने उद्दीपन की बात की थी। उद्दीपन उद्दीपन का मतलब समझते हैं, जैसे कि अगर कोई बच्चा है वो अपना कर्म किए जा रहा है, कर्म किए जा रहा है, कर्म किए जा रहा है, यह सोचकर कि हमें सफलता जरूर मिलेगी, और उसके अनुसार वह सफलता पा जाता है, कर्म करते करते अपनी सफलता पा जाता है, तो उसे कहते हैं उद्दीपन की बात वहां पे होती है। पावलाव का कहना है उद्दीपक था बच्चा, वह उद्दीपन के कारण वह पाया। इसी तरह थॉर्नडाइक भी आड़े हाथ उद्दीपन की बात कहीं ना कहीं किए थे, लेकिन यहाँ पर स्किनर साहब पावलाव का कड़ी आलोचना करते हैं, बहुत ही घोर आलोचना करते हैं, विरोध करते हैं उनका, और वह कहते हैं भैया इसमें उद्दीपन नहीं पुनर्बलन होता है। क्या होता है? पुनर्बलन होता है। अब देखना पुनर्बलन के फादर किसे कहते हैं और पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया, ये दो बातें आती हैं निकल के। तो पहले तो ये याद रख लेंगे पुनर्बलन का सिद्धांत एस हल ने दिया था, एस हल ने दिया था, जो बहुत बार पूछा जाता है साथियों, इसको कॉपी में नोट कर लेना। पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया था? एस हल ने दिया था। इस चीज को लिख लेना कॉपी में। अब देखिए बी एफ स्किनर ने किस प्रकार से क्रिया प्रसूत का नियम दिया, इस पे थोड़ा सा चर्चा करते हैं। स्किनर का यह प्रयोग किस जानवर पर था, किस जंतु पे था? दो निकल के आते हैं यहाँ पर, चूहा भी चूहा भी निकल के आता है और कबूतर भी, कबूतर भी। तो याद रखना साथियों, ये इन्होंने जो सिद्धांत दिया था ये चूहे पर इन्होंने इनका प्रयोग था, ये चूहे पर प्रयोग था। लेकिन अगर कहीं अगर चूहा नहीं दिया हो तो याद रखना अगर कबूतर है तो कबूतर पर हम लगाएंगे। डायरेक्ट एक प्रश्न बनेगा यहाँ पे बच्चों, साथियों, हमारे भाइयों, कि जो बी एफ स्किनर थे ये किस जानवर पर अपना प्रयोग किए थे, तो बताना होगा आपको चूहा। अगर चूहा नहीं है ससुरा तो वहां पर कबूतर दिया होगा, तो कबूतर लगा देंगे आप, ठीक है। यानी कि इनका जो क्रिया प्रसूत का सिद्धांत था वो किस जानवर पर प्रयोग किया गया था, क्योंकि हर एक जितने भी हमारे मनोवैज्ञानिक विद हैं, हमने बताया है हर किसी ने किसी चीज पर प्रयोग किया था। जैसे पियाजे साहब हैं, अपने बच्चों पर ही प्रयोग किया कर दिए थे, है ना। तो इस तरह के सारी चीजें हैं। चूहा, चूहा का प्रयोग किसके सिद्धांत में आता है या फिर किसने प्रयोग किया, ऐसे प्रश्न बनेंगे तो आप लगा देना बी एफ स्किनर। यहाँ से प्रश्न बनते हैं और आपका एक दो नंबर यहाँ से तय हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बन जाता है जब कि अगर बी एफ स्किनर के सिद्धांत को और किस नाम से जानते हैं, इनका दूसरा नाम क्या है, तो आपको ऑप्शन में दिया रहेगा एस आर थ्योरी भी और आर थ्योरी भी। तब यहाँ पर थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, बच्चे इन दोनों में कंफ्यूज होते हैं, तो याद रखना है, कैसे याद रखेंगे देखना। थॉर्नडाइक, थॉर्न थॉर्नडाइक थॉर्नडाइक यहाँ पे यहाँ पे क्या है, स्किनर है, स्किनर स्किनर। देखना थोड़ा सा ट्रिक बनाते हैं थोड़ा सा। स्किनर है यहाँ पर, आर थ्योरी है, यहाँ पर थॉर्नडाइक है। बड़ा कौन है, एक दो तीन चार ही अक्षर है, एक दो तीन चार पांच अक्षर है। जब पांच अक्षर है तो दो अल्फाबेट वाला जो आएगा पांच अक्षर के साथ आएगा, याद कर लेना, याद करने का मामूली सा छोटा सा ट्रिक है। और एक दो तीन चार, जब चार अक्षर है तो मतलब आर, केवल आर, एक वर्ड से हम जोड़ेंगे आर थ्योरी, एक वर्ड से कम संख्या के पास, मतलब एक दो तीन चार के पास, और एस आर जब दो वर्ड आ जाते हैं तो एक दो तीन चार पांच संख्या के पास। इस तरह से याद कर लेना बच्चों, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। थोड़ा सा ट्रिक देने की जो हमारी पहल है हमने दिया, अगर आपको रट सकते हैं तो रट लें, अन्यथा इस तरह से याद कर सकते हैं। अब देखिए इन्होंने चूहा पर किस प्रकार से प्रयोग किया। इनका एक बच्चों क्रिया प्रसूत अनुबंधन कक्ष था, जिसे जिसमें चूहा पैक था, चूहे को इन्होंने यहाँ पर रख दिया, चूहे को यानी कि रैट को इन्हें इन्होंने यहाँ पर रख दिया, और यहाँ पे एक दरवाजा था, इस प्रकार का दरवाजा था, और इन्होंने बाहर खाना रख दिया चूहे का। और इस कक्ष को जना जो नाम दिया गया, लिख लेना, पूछा जाता है, जिस कक्ष में चूहा था, जिस बक्से में, जिस डब्बे में चूहा था, उसको क्या बोलते हैं, उसका नाम क्या था, ऑप्शन में बहुत सारा दिया रहेगा, तो आप याद रख लेना, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कक्ष। क्या बोलते हैं, क्रिया प्रसूत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कक्ष, अनुबंधन कक्ष बोलते हैं इसको बच्चों, किसको, आर, मतलब जिसमें रैट स्थित होता है। अब रैट इतना परेशान हो जाता है, बाहर भोजन रखा है, अब रैट बहुत बार उछल कूद मचाता है या पुनर्बलन करता है। पुनर्बलन यानी कि यह खाने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करता है कि भोजन को कैसे पाया जाए, और यानी यानी कि इसकी इस क्रिया को, इस प्रयास को, खाना पाने की इच्छा को पुनर्बलन कहते हैं। यानी कि जो भोजन है उसे हम क्या कहेंगे, पुनर्बलन कहेंगे। या भोजन जो है यह पुनर्बलन है, इसको क्या करता है, उत्सुकता देता है। जैसे कि अगर हमको लक्ष्य की प्राप्ति करनी है तो लक्ष्य हमको क्या कराता है, अपनी तरफ आकर्षित करता है भाई। उसके लिए हम जो जो कार्य करते हैं उसके लिए बहुत ज़्यादा कठिनाइयाँ हमको मिलती हैं, और लेकिन लास्ट में अगर हम अपना लक्ष्य पा लेते हैं तो उसे कहा जाता है हमारे लक्ष्य को पुनर्बलन। यानी कि यह जो भोजन है पुनर्बलन होगा, और इस चूहे को, चूहे के बॉक्स को क्या कहेंगे, क्रिया प्रसूत अनुबंधन कक्ष कहेंगे। ठीक है, यह बातें समझ में आ गई। अब पुनर्बलन दो प्रकार के भी होते हैं, नकारात्मक होता है और सकारात्मक भी होता है। साथियों बाद में इनके एक शिष्य आते हैं, शिष्य आते हैं जो आपके स्किनर साहब होते हैं, बी एफ स्किनर, इनके एक शिष्य आते हैं। इस क्रिया प्रसूत अनुबंधन कक्ष को उन्होंने इसकी स्किनर बॉक्स नाम दे दिया। क्या नाम दे दिया, स्किनर बॉक्स के नाम से भी इसे जाना जाता है, याद रखना, क्योंकि जो इनके शिष्य रहते हैं बी एफ स्किनर के, वो आते हैं और इस बॉक्स को क्या नाम दे देते हैं, स्किनर बॉक्स के नाम से भी जानते हैं। कहीं कहीं यह भी लिखा रहेगा तो घबराएंगे नहीं, आराम से टिक कर देंगे। यानी पुनर्बलन दो तरह से काम करता है, एक नकारात्मक एक सकारात्मक। सकारात्मक का मतलब प्राणी को यदि सकारात्मक पुनर्बलन दिया जाता है तो वह प्राणी क्रिया को दोहराता है बार बार। जैसे आप सोचो, आप न्यूमेरिकल ट्राई कर रहे हो, एक न्यूमेरिकल लगा लिए, लग गया, फिर से आप कहोगे वाह ये तो न्यूमेरिकल लग जा रहा है हमसे, हम तो लगा ले रहे हैं, हम तो तेज हो रहे हैं। मतलब कि अगर आपका दिमाग न्यूमेरिकल को लगाते जा रहा है, लगाते जा रहा है, लगाते जा रहा है, तो लगाते जाओगे आप, लगता जाएगा, कठिनाइयां दूर होती चली जाएंगी, दूर होती चली जाएंगी, उसको आप सॉल्व करते चले जाते हो। लेकिन अगर उसी जगह एक न्यूमेरिकल फंस जाता है तो आपका मन नहीं नहीं करता है कि अब आगे बढ़ें, या फिर फिर से एक बार ट्राई करोगे फिर नहीं लगा, फिर से एक बार ट्राई करोगे फिर नहीं लगा। लेकिन हो सकता है आप अगर स्किप कर दिए तो आपको नहीं आएगा, लेकिन अगर उसी को बार बार आप ट्राई करते रहे, ट्राई करते रहे, प्रयास करते रहे, तो आपको क्या हो जाएगा, यह चीज़ें आ जाएंगी। तो बस इसी को, ऐसे ही घटना को क्रिया प्रसूत का अनुबंधन सिद्धांत कहते हैं, जो बी एफ स्किनर ने दिया, और इसी को सकारात्मक विचार कहते हैं, जो कि पुनर्बलन के रूप में होता है जब आप लक्ष्य प्राप्ति कर लेते हैं। अब इसके बाद एक हेडिंग लगाइएगा, क्रिया प्रसूत अनुबंधन की शिक्षा में महत्व क्या है, शिक्षा जगत में इसका महत्व क्या है। पहला लिखिएगा, इसका प्रयोग बालकों के शब्द भंडार और उनके मानसिक वृद्धि में किया जाता है, उनकी मानसिकता बड़े विस्तृत हो, इसमें इसका प्रयोग होता है। दूसरी बात लिखना, स्किनर का मत है जब भी कार्य में सफलता मिलती है तो संतोष प्राप्त होता है। जाहिर सी बात है भाई, आपको अगर कार्य में सफलता मिलेगी तो आपको संतोष एक प्राप्ति होगी, संतोष की प्राप्ति होगी। यह संतोष क्रिया को बल देता है। जाहिर सी बात है, आपने एक बार न्यूमेरिकल लगाया, दो बार लगाया, जैसे चूहा है, ये बार बार प्रयास करने की बात की, एक बार खाना खा लिया, फिर चूहा फिर आएगा, फिर खाना खा लेगा। इस तरह की इसको एक बार एक जब खाना भोजन खा लेता है तो उसको पता हो जाता है कि हमको बस इसी रास्ते से आना है और भोजन करना है।
जैसे आप चूहेदानी लगाते हैं, चूहेदानी में चूहा फंस जाता है भोजन देखकर, क्यों? क्योंकि उसको पता होता है ये रोटी हमारा भोजन है, हमारा पुनर्बलन है, इसको हमको खाना है, अब फंस जाता है। यही पुनर्बलन के कारण फंस जाता है। और उसमें इसमें जस्ट उल्टा होता है, वो निकलता है अपने भोजन के लिए बाहर, समझ रहे हैं ना, ये चीजें होती हैं। यानी कि थॉर्नडाइक जो आपके स्किनर है, इनका मानना यह है कि अगर प्रयास करते रहें तो आदमी सफल बन जाता है। अगर वो चीजें आपकी संतोषप्रद, मतलब एक आपने काम किया, संतोष मिल गया आपको कि हाँ ऐसा करने से ऐसा होता है, फिर आप आगे प्रयास करोगे। इस तरह के प्रयास को क्या कहा गया, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत। तीसरी चीज लिखेगा शिक्षा में क्या महत्व है इसका। इस सिद्धांत में सीखा जाने वाली जो सीख सीखा जा रहा है क्रिया की छोटे छोटे पदों में विभाजित किया गया है, छोटे छोटे पदों में क्रिया को विभाजित किया गया है जिससे हम सीख रहे हैं। शिक्षा में इस विधि का प्रयोग करके सीखने में गति मिलती है और एक प्रकार की सफलता मिलता है। यह दोनों चीजें साथ साथ चलती हैं। यह हो गया पूरा का पूरा स्किनर का सिद्धांत। बताओ समझ में आया? बस इतना ही पूछता है, सारी बातें लिख लेना बच्चों कि यह यह क्रिया प्रसूत का नियम किसका है, बता देना बी एफ स्किनर का है। यह कहाँ के हैं, अमेरिका के हैं। इनके और इनके सिद्धांत को और किस नाम से जानते हैं, आर थ्योरी के नाम से जानते हैं। प्रतिबंध यानी कि कार्यात्मक प्रतिबद्धता के नाम से जानते हैं। साधक अनुबंधन के नाम से जानते हैं। इन्होंने किस पर प्रयोग किया, इन्होंने चूहे पर प्रयोग किया। अगर चूहा नहीं है तो कबूतर आ जाएगा। इन्होंने किसका विरोध किया, तो बता देना उद्दीपन का विरोध किया, जो पावलाव और थॉर्नडाइक ने कहीं न कहीं कहीं ना कहीं बताया था। इन्होंने किस पर बल दिया, तो बता देना यह पुनर्बलन पर बल दिए। इनका जो पुनर्बलन सिद्धांत, मतलब कि जो आ, इस हाल ने पुनर्बलन का सिद्धांत दिया था उस पर इन्होंने कार्य किया, यानी कि पावलाव का सीधे इन्होंने विरोध किया। पावलाव जिन्होंने कुत्ते पर प्रयोग किया था भाई, और थॉर्नडाइक जिन्होंने बिल्ली पर प्रयोग किया था। अब कुछ सिद्धांत हैं, आपको याद कर लेना है, फटाफट लिख लेंगे तो अच्छी बात है, वरना एक हमने इसका एक लेक्चर दे रखा है, करीब दो सौ के करीब हमने सिद्धांत लिखाए हैं और उसके जनक कौन है, लेकिन कुछ है इंपॉर्टेंट लिख लेना। जैसे बात करें आधुनिक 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 मनोविज्ञान के जनक, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है, आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है बता देना, विलियम जेम्स है। कौन है? विलियम जेम्स है भाई, विलियम जेम्स है। अगर बात करें प्राकार्यवाद, प्राकार्यवाद, प्रकार्यवाद सिद्धांत के जनक कौन है, तो बता देना विलियम जेम्स ही है। इसके बाद बोला जाए आत्म आत्म संप्रत्यय संप्रत्यय आत्म संप्रत्यय की अवधारणा किसने दी, तो बता देना विलियम जेम्स ने दिया था। इस चीज को याद कर लेना भाई। शिक्षा शिक्षा मनोविज्ञान के जनक, शिक्षा मनो मनोविज्ञान के जनक, मनोविज्ञान के जनक कौन है, तो बता देना साथियों एडवर्थ है, एडवर्थ। शिक्षा मनोविज्ञान के जनक के नाम से एडवर्थ को जाना जाता है और आधुनिक मनोविज्ञान विलियम जेम्स को नाम से जाना जाता है। अब देखना थॉर्नडाइक के लिए, थॉर्नडाइक का वैसे हम लेक्चर लेंगे तो उसमें बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा है समझ लीजिए। प्रयास की त्रुटि सिद्धांत, प्रयास प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, त्रुटि का सिद्धांत किसका है बता देना, थॉर्नडाइक का है। प्रयत्न, प्रयत्न, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत, एवं भूल, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत भी थॉर्नडाइक का है, लिख लेना, थॉर्नडाइक का यह भी है, थॉर्नडाइक का यह भी है। इसके बाद संयोजनवाद का सिद्धांत, संयोजन, संयोजनवाद वाद का सिद्धांत किसका है, थॉर्नडाइक का ही है। उद्दीपन अनुक्रिया, उद्दीपन बताए थे, उद्दीपन की बात इन्होंने किया था, उद्दीपन अनुक्रिया, अनुक्रिया, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत किसका है, थॉर्नडाइक का ही है। इसके बाद एस आर थ्योरी, हमने बताया एस आर थ्योरी किसने दिया है भाई, एस आर थ्योरी थॉर्नडाइक ने नहीं दिया है, यार लिख लेना भैया। अधिगम, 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 अधिगम का बंध सिद्धांत, अधिगम का बंध, बंध सिद्धांत किसने दिया है भाई, थॉर्नडाइक ने दिया। ये क्रम से पूरा लिख लेना बच्चों, यहाँ से प्रश्न बनते हैं, ठीक है। अब आगे हम कल एक लेक्चर लेकर आएंगे, और वैसे तो जब तक आपका CDP मतलब कि जब तक थ्योरी नहीं कंप्लीट हो जाता या जितना भी सिद्धांत है तब तक ये क्लास चलेगा, कम से कम चालीस पचास जितने भी सिद्धांत हैं इंपॉर्टेंट वो हम आपको देते हैं, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें आप पढ़ते चलिए, नोट्स बनाते चलिए, अपने से लिखना है तभी सफलता मिलेगा, इतना याद रखना, अपने से लिखना, उसको रिविजन करना, और सारी चीज़ें रिविजन करते रहिए। एग्जाम बहुत पास है, यूपीटेट का भी करते रहिए, ये सारी चीज़ें आपके सुपर टेट तक भी काम देंगी, ठीक है। धन्यवाद।